नमस्कार दोस्तों, तो आज के हमारे इस वीडियो में फिर से हम लोग एक बार बात करेंगे learning vocabulary made easy part 4 की। तो इसमें फिर से मैं आपको पांच वर्ड्स समझाऊंगा, वो पांचों वर्ड्स के मीनिंग्स भी समझाऊंगा और उसके साथ साथ हमारा most important part of the session is कि वो वर्ड्स को याद कैसे किया जाए, वो वर्ड्स को लंबे समय के लिए याद कैसे रखा जाए, तो उसके बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहला वर्ड है अबेट, सेकंड है एब्डिकेट, थर्ड है एबेरेंट, फोर्थ है अबेट, फिफ्थ है अबेयंस। सो सबसे पहला वर्ड अबेट का मतलब क्या होता है? Abate means to reduce the intensity और फोर्स ऑफ समथिंग। किसी भी चीज की इंटेंसिटी को रिड्यूस करना, कम करना, या उसके फोर्स को, उसकी तीव्रता को कम करना, उसको बोलते हैं अबेट। सेकंड, एब्डिकेट। एब्डिकेट का मतलब है हमारे पास जो चीज आई है उसको गिव अप कर देना, सरेंडर कर देना, उसको बोलते हैं एब्डिकेट। कोई थ्रोन, थ्रोन मिला है, राजगद्दी मिली है, उसको किसी को सौंप देना, हमारे अधिकार को किसी को सौंप देना, उसको बोलते हैं एब्डिकेट। बाहुबली मूवी में जैसे बाहुबली ने किया था, माहिष्मती जो है बल्लाल देव को दे दिया था, राइट। तो उसको बोलते हैं एब्डिकेट करना, खुद ही स्टेप डाउन कर जाना। देवसेना को पाने के लिए उसने बोल दिया शिवगामी देवी को, हमें माहिष्मती नहीं चाहिए, देवसेना से हम शादी करेंगे, राइट। एब्डिकेट करना मतलब गिव अप कर देना, सरेंडर कर देना। Third is aberrant. Aberrant का मतलब क्या होता है? Something that is unusual, something that is not normal. Normal नहीं है, अनयूजुअल है, एबनॉर्मल है, उसको बोलेंगे अबेरेंट। फोर्थ, अबेट। अबेट का मतलब क्या होता है? किसी भी व्यक्ति को कोई गलत काम करने के लिए इंस्टिगेट करना, गलत काम करने पे मजबूर कर देना, उस बंदे को प्रोवोक करना, एजिटेट करना, गलत काम करने में किसी को इंस्टिगेट करना, उसको उकसाना, वो काम खराब काम करने के लिए, गलत काम करने के लिए, क्राइम करने के लिए किसी को इंस्टिगेट कर देना, एजिटेट करना, उसको बोलते हैं abet. Abetment to suicide, abetment to suicide, suicide करने पे मजबूर कर दिया, उसको बोलते हैं अबेट। उसके बाद आएगा फिफ्थ, अबेयंस। अबेयंस का मतलब क्या है? किसी भी चीज को, किसी भी कार्य को आप थोड़े टाइम के लिए डिले करते हो, उसको इनएक्टिव बनाते हो, उसको एक्टिव से इनएक्टिव स्टेटस में रख देते हो थोड़े टाइम के लिए। जैसे गवर्नमेंट ऑफिशियल से जनता जो है कोई आंसर मांग रही है, बट गवर्नमेंट उसको टाले जा रही है, टाले जा रही है, टाले जा रही है, तो किसी भी चीज को थोड़े समय के लिए टाल देना उसको बोलते हैं अबेयंस। तो टेम्पररीली आप किसी भी चीज को अबेयंस पे रखते हो, मतलब उसको थोड़े टाइम के लिए साइड पे रख दो। इसका आंसर हम लोग बाद में देंगे, उसको अभी जो है इस मैटर को अबेयंस में रखो। अबेयंस का मतलब है थोड़े टाइम के लिए उसको टेम्पररीली उसको इनएक्टिव बना दो, वो इंपॉर्टेंट नहीं है, उसके उस मैटर पे हम लोग बाद में उसका आंसर देंगे, उस पे बाद में हम काम करेंगे। अबेट, एब्डिकेट, एबेरेंट, अबेट और अबेयंस। अब इसके इंग्लिश मीनिंग्स जो मैंने आपको ऑलरेडी समझा दी है, फिर से एक बार हम लोग देख लेते हैं बच्चों। अबेट का मतलब क्या है? टू डिक्रीज इन फोर्स और इंटेंसिटी, किसी भी चीज की तीव्रता को कम करना या किसी भी चीज की तीव्रता कम होना, उसको बोलते हैं अबेट। एब्डिकेट, सरेंडर कर दिया, रिनाउंस कर दिया, स्टेप डाउन कर दिया, गिव अप कर दिया, त्याग कर दिया किसी भी चीज का, उसको बोलते हैं एब्डिकेट। अबेरेंट का मतलब क्या है? अबेरेंट एबनॉर्मल है, अनयूजुअल है, something that is not normal is called aberrant. Abet का मतलब क्या है? अबेट, अबेट का मतलब है इंसाइट करना, इंस्टिगेट करना, प्रोवोक कर देना, स्टिम्युलेट कर देना, एजिटेट करना, गलत काम करने के लिए, उसको बोलते हैं अबेट। अबेयंस, टेम्पररी सस्पेंशन या सपरेशन, डॉर्मेंट कंडीशन। डॉर्मेंट मतलब इनएक्टिव कंडीशन में किसी भी चीज को रख देना, किसी भी मैटर को डॉर्मेंट कंडीशन में, इनएक्टिव स्थिति में रखना, उसको बोलते हैं अबेयंस। अब बच्चों इसको याद कैसे रखेंगे? कोई मोटा सा बंदा है जिसका वेट काफी बड़ा हुआ है और वो बंदा खाए जा रहा है, खाए जा रहा है, खाए जा रहा है। उसके पेरेंट्स बोलेंगे अबे भाई, अरे भाई, अब एट, एट, ईट का भूतकाल क्या होता है, पास्ट टेंस क्या होता है, ईट, एट। अब एट करना बंद कर, क्यों? आपको रिड्यूस करना है, किसको? वेट को रिड्यूस करना है। अब ate, ate actually, actually past tense है, फिर भी हम लोग यहाँ पे ले रहे हैं। अब एट का मतलब क्या है? टू डिक्रीज इन फोर्स और इंटेंसिटी। तो अब कम से कम भैया खाना कम करो, अब ईटिंग कम करो, क्योंकि आपको अपने वेट को अबेट करना चाहिए। अबेट, उसकी इंटेंसिटी को डिक्रीज करो, फोर्स को कम करो, तीव्रता को कम करो। तो ये सिर्फ याद रखने के लिए मैं समझा रहा हूं ये इस तरीके से आपको। Abate to decrease in force और इंटेंसिटी। एब्डिकेट, एक बड़े से डाकू ने डकैती को छोड़ दिया, अपने आप को सरेंडर कर दिया, क्योंकि उसने अपने सन का फ्यूचर देखा, अपने बेटे का फ्यूचर देखा कि अगर आज मैं जेल चला गया या कहीं पे मारा गया इन फ्यूचर, because मैं डाकू हूं, तो डाकू एज एज अ क्रिमिनल अगर पुलिस ने किसी दिन मुझे मार दिया तो मेरे बेटे का क्या होगा। अब डकैती छोड़नी है, आ, अब डकैती छोड़नी है, अब डकैती जो है एब्डिकेट कर देनी है, सरेंडर करना है, हमें खुद को सरेंडर कर देना है। एब्डिकेट, अब डकैती, ऐसे याद रखना है बेटा। एबेरेंट का मतलब क्या है? अरे मेरा लैंडलॉर्ड देखो यार, हमारे मकान मालिक जो है कभी भी रेंट बढ़ा देते हैं, बाकी सबके मकान मालिक ऐसा नहीं करते हैं। हमारे दुकान के जो मालिक है या हमारे जो शॉप के मालिक है या जो हमारे घर के मालिक है, वो कभी भी रेंट बढ़ा देते हैं। उनका नेचर कैसा है? एबनॉर्मल है। अबेरेंट, रेंट कभी भी बढ़ा देना, अबेरेंट। एबेरेंट कैसे याद रखोगे? रेंट कभी भी बढ़ जाता है तो अबेरेंट, एबनॉर्मल, अनयूजुअल। अबेट का मतलब क्या है? उसने मुझे क्रिकेट बैट, क्रिकेट बैट को स्टील करने के लिए, चोरी करने के लिए उकसाया, तो बैट के लिए अबेट किया, बैट स्टील करने के लिए अबेट किया, बैट को स्टील करने के लिए अबेट किया। तो अबेट करना मतलब इंसाइट करना, इंस्टिगेट किया, उसने मुझे उस चीज को चोरी करने के लिए भड़काया। चलो भाई अब तो कुछ भी कर ले, तू इस बैट की चोरी कर ले। किसी भी गलत काम के लिए किसी को भड़काना, किसी को इंस्टिगेट करना, that is abet. Abeyance, अरे भाई अब तो आंसर दे दो, अब आंसर अबेयंस, कब तक अबेयंस में रखोगे? अब आंसर दो, अब अबेयंस में मत रखो, अब आंसर दो, अब अबेयंस में मत रखो इस मैटर को। अबेयंस टेम्पररी, टेम्पररी सप्रेशन या फिर डोर्मेंट कंडीशन में रखना, इनएक्टिव मोड पे कुछ चीजों को, कुछ मैटर को कुछ टाइम के लिए रख देना, अबेयंस। अब आंसर दे, अब अबेयंस में मत रख, अब मुझे मेरी चीज का आंसर दे, मैंने जो सवाल पूछा है उसका आंसर दे भाई, अब अबेयंस में मत रख। तो I hope कि ये आपको हेल्प करेगा ये सारे पांचों के पांचों वर्ड्स याद रखने में। अबेट, अब एट मतलब ईट मत कर, अबेट योर वेट, अभी आपको आपका वेट जो है कम करना है। एब्डिकेट, अब क्या करूंगा, डकैती जो है, ही एब्डिकेटेड फॉर his सन, उसने सारी सारी चीजों को सरेंडर कर दिया, गिव अप कर दिया। अब मुझे मेरी जो मैं डाकू बना हुआ हूं वो साम्राज्य मुझे नहीं चाहिए, मैं जेल जाने के लिए तैयार हूं, क्योंकि दस साल के बाद जब मैं बाहर आऊंगा तब मैं मेरे मेरे बच्चों के फ्यूचर पे क्या कर पाऊंगा, फोकस कर पाऊंगा। अगर क्रिमिनल बना रहा, डाकू बना रहा, सरेंडर नहीं किया, तो फ्यूचर में हो सकता है मेरा एनकाउंटर हो जाए और मेरे बेटों का या मेरे बच्चों का क्या होगा।
So aberrant rent increased suddenly, मेरा लैंडलॉर्ड ऐसा है कि कभी भी रेंट को बढ़ा देता है, बाकी किसी के मकान मालिक ऐसे नहीं है। तो उनका नेचर कैसा है? उनका नेचर अबेरेंट है, अनयूजुअल है, एबनॉर्मल है। अबेट का मतलब क्या है? He abetted him in stealing a bat, bat की चोरी करने के लिए मुझे उसने अबेट किया। अबेयंस, अब answer they, don't keep in abeyance. तो आई होप बच्चों ये पांचों वर्ड्स आपको क्लियर है, पांचों वर्ड्स आप याद भी रख पाओगे। इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको समझ में आए कि किस तरीके से आपको वर्ड्स याद रखने हैं। और इससे पहले भी हमने तीन वीडियोस ऐसे बनाए थे, ये Part 4 है और भी आने वाले समय में बहुत सारे ऐसे वीडियोस मैं डालने वाला हूँ। और आने वाले वीडियोस में हम लोग जो है, जो ग्रामर के जो टेंसेस है, 12 टेंसेस, उसकी भी बात करने वाले हैं। तो आई होप कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आएगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर हमारे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो, और वीडियोस को शेयर भी कीजिए और लाइक भी कीजिए। Thank you so much.